नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, आइए आज हम सभी जानते हैं पेट दर्द से छुटकारा पाने के कुछ एक घरेलू उपायों के बारे में। पीपल के दो से तीन मुलायम पत्तों को पीसकर उसमें गुड़ मिलाकर तथा उनकी गोली बना करके सुबह एवं शाम को एक एक गोली खाने से पेट दर्द ठीक हो जाता है। अजवाइन का चूर्ण छः भाग और काला नमक पिसा हुआ एक भाग लेकर एवं मिलाकर इसमें से दो ग्राम आधा चम्मच चूर्ण गर्म जल से सेवन करने से पेट दर्द में तुरंत लाभ होता है। बच्चों को आधी मात्रा में सेवन कराएं। इसके प्रयोग से आफरा, वायुगोला और पेट की गैस भी मिट जाती है। गुनगुने पानी से केवल अजवाइन का चूर्ण खाने से बदहजमी, खांसी, पेट का तनाव, गुल्म यानी कि ट्यूमर, तिल्ली, कफ की खराबी, कफ और वायु की अनेक प्रकार की बीमारियां दूर होती हैं। पेट के छोटे बड़े कृमि नष्ट होते हैं। इन समस्त कष्टों में एक दो सप्ताह सेवन कराएं। इस दवा को साधारण जल से खाने से बदहजमी, अरुचि एवं मंदाग्नि मिटती है। अजवाइन दो ग्राम और नमक एक ग्राम गर्म पानी के साथ देने से भी पेट दर्द में तुरंत लाभ होता है और पाचन क्रिया ठीक होती है। पतले दस्त होते हों तो वे बंद हो जाते हैं। प्लीहा यानी कि तिल्ली की विकृति दूर हो जाती है। पंद्रह ग्राम अजवाइन, पाँच ग्राम काला नमक और आधा ग्राम हींग लेकर इन तीनों को पीसकर शीशी में भर करके रख लें। पेट दर्द होने पर एक ग्राम दवा दो बार गर्म पानी से लें, इससे भूख भी बढ़ती है। अमृत धारा की दो तीन बूंदें बताशे या खांड अथवा पानी में डालकर सेवन करने से पेट दर्द में तुरंत लाभ होता है। यदि एक बार के प्रयोग से लाभ न हो तो आधा घंटे बाद पुनः प्रयोग करें, लाभ होगा। दो तीन चम्मच ठंडे जल में दो तीन बूंदें अमृत धारा की भोजन के बाद सेवन करने से दस्त, आंव के दस्त, मरोड़, अतिसार, पेचिश, हैजा, खट्टी डकारें, तेज प्यास, अधिक प्यास, पेट फूलना, पेट दर्द, खाना खाते ही उल्टी अथवा दस्त होना, मंदाग्नि, अजीर्ण, बादी, बदहजमी इत्यादि रोगों में लाभ होता है। अमृत धारा बनाने की विधि जान लीजिए आप। एक छोटी सी अच्छी एवं मजबूत कार्कयुक्त शीशी में कपूर यदि उपलब्ध हो तो भीमसेनी कपूर, पिपरमिंट, पुदीने के फूल, अजवाइन का सत प्रत्येक को बराबर मात्रा में पाँच पाँच ग्राम लेकर के डाल दें। दस से पंद्रह मिनट हिलाने से धीरे धीरे सब दवाओं का तरल यानी कि पानी बन जाएगा। शीशी को धूप में रख दें तो शीघ्र ही स्वतः ही बगैर हिलाए पानी हो जाएगा। बस यही अमृत धारा है।
पाँच बूंद गंधक के तेजाब को 30 ग्राम पानी में मिला करके पीने से पेट दर्द दूर हो जाता है। तुलसी और अदरक का रस पाँच पाँच ग्राम मिला करके सेवन करने से पेट दर्द ठीक हो जाता है। दो महीने की आयु के बछड़े का मूत्र पीने से उदर पीड़ा शांत हो जाती है। सौंठ और नमक मिला करके पीस लें। इस चूर्ण को एक एक माशे की मात्रा में दिन में दो से तीन बार गर्म पानी के साथ सेवन करने से पेट दर्द मिट जाता है। एक चम्मच चूने के पानी में एक चम्मच सोडा बाई कार्ब डाल करके पीने से पेट दर्द शांत हो जाता है। कुमारी आसव पाँच से पच्चीस मिलीलीटर तक समभाग जल मिला करके भोजन के बाद सेवन करने से उदर पीड़ा दूर हो जाती है। तीन ग्राम इमली की पत्तियों को ठंडाई की भांति घोट करके सेवन करने से उदर पीड़ा दूर हो जाती है। दाख के रस में शक्कर मिला करके पीने से उदर शूल मिट जाता है। डेढ़ ग्राम नौसादर घोल करके पीने से उदर शूल दूर हो जाता है। अजवाइन का चूर्ण खाकर फालसे का गर्म गर्म रस पीने से उदर पीड़ा मिट जाती है। तिलों को बारीक पीसकर गोला बना लें। इस गोले को पेट पर घुमाने फिराने से भयंकर उदर पीड़ा भी शांत हो जाती है। शुद्ध हींग घी में घिस करके चाटने से उदर शूल मिट जाता है। अनारदाने का रस पीने से उदर शूल में भी लाभ होता है। बड़ी इलायची का चूर्ण नमक मिलाकर के खाने से पेट दर्द मिट जाता है। चंपा के पत्तों के रस में शहद मिलाकर के पीने से उदर शूल मिट जाता है। बारह ग्राम नींबू का रस, अदरक का रस और शहद छः छः ग्राम मिलाकर के पीने से पेट का दर्द ठीक हो जाता है। नींबू की फांक में काला नमक, काली मिर्च और जीरा भरकर गर्म करके चूसने से पेट का दर्द ठीक हो जाता है तथा उदर कृमि नष्ट हो जाते हैं। अनार के दानों पर काली मिर्च और नमक डालकर चूसने से पेट दर्द दूर हो जाता है। इस प्रयोग को सुबह सुबह करने से भूख लगती है और पाचन शक्ति बढ़ती है। पेट दर्द में अमरूद की कोमल पत्तियां पीसकर पानी में मिलाकर के पीने से भी आराम होता है। अमरूद पर नमक डालकर अगर आप खाते हैं तो भी आपका पेट दर्द बंद हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, ये कुछ एक ऐसे घरेलू उपाय थे जिनके सहारे आप अपने पेट दर्द की समस्या से आप छुटकारा पा सकते हैं। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ हम जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।